हाई दियो फ्रेंड्स आपका फिरसे स्वागत है और आज हम सीखेंगे कैसे एक एनिमेटेड पोस्टर बनाना है ठीक है तो हम जल्दी से www.canva.com पे जाएंगे या सीरे Canva दबा सकते हैं आप आप कैनva पे जाने के बाद कुछ इस तरहीं से उनका पेज क्ल के आता है और आप यहां पे टंबलेट में जाएंगे टंबलेट में उसके बाद पोस्टर पे जाएंगे ठीक है और यहां से आप कोई साभी यहां चुन सकते हैं तो फिलाल में मैं motivational चुनियत आँ और आज हम एक नया एक poster बनाएंगे तो templates बहुत सारे templates हैं आप templates भी चुन सकते हैं उसमें भी काम कर सकते हैं लेकिन आम यहाँ पे एक blank poster पर काम करेंगे खाली poster ठीक है तो आपको पता होना चाहिए कि आप किस किस विशे के उपर आप poster बनाने वाले हैं तो मेरा जो है वो बच्चों को पर मैं बनाने वाला हूं और यॉर्पेरेंट्स करके तो मैं सबसे पहले इसका background चुनूँगा चुन दिया उसको और मैं टेक्स्ट चुल लेता हूं टेक्स्ट जो मुझे लिखना है यहाँ पर बहुत सारे options हैं जो भी आप चुन सकते हैं आप बहुत अच्छे-च्छे हैं यहां पर आजाता हूं और फिर मैं कोई फोटो चुल लेता हूं जो अपलोड में मैंने जो डाउनलोड करकर रखा है इस के अंदर तो आप पिछले वीडियो में देख सकते हैं कैसे आपको अपलोड करना है एक आहिमेज आपके के पहुत में फोट्री लेता हूं और मैं इसको यहां पर सेट कर दे कैलें सकूर अगरा प्रना चाहते हैं इसको साइज बढ़ाना और इस तरीके से जब आपका यह ready हो जाएगा जब आपका यह ready हो जाएगा तब इसको आप एनिमेट करेंगे एनिमेट करने के लिए कुछ नहीं करना आपको सुर्फफ एनिमेट पर जाना है और आप इसको select कर सकते हैं जो आप एक एक करके देखेंगे यहां पे जो अच्छा लगता है आपको उसको आप सेलेक्ट कर लेजी ठीक है तो फिलाल में मैं पैयन ले लेता हूं और फोटो का जो है मैं इसको फोटो फ्लो या फोटो जू जो फोटो के लिए अच्छा लगता है उसको मैं चुन लोगा और आप इसको देखेंगे एक कैसा लगया है उसके लिए नहीं पर जाएंगे और इसको देखेंगे कैसा देखता है यह इस प्रकार से लिए अगर आप चाहब देखिये स्में को यह music एड़ करना है मेरे को तो आप कुछ नहीं audio पर जाएंगे और जो free music है जो free लिखा हुआ है उस music को आप यहां पर और आप इसको यहां से download कर सकते हैं MP4 में जो भी आपको चाहिए MP4 में आप इसको download कर लिए डाउनलोड पर दबाएंगे तो यह आप के लिए download हो जाए इस तरीके से हम एक animated poster बना सकते हैं कैनवा के द्वारा